नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर Nitish Priyadarshi, मैं जियोलॉजिस्ट हूँ। आप सभी जानते हैं जो लोग मेरा यूट्यूब देखते हैं, और अक्सर मेरा जो पोस्ट होता है वो पर्यावरण, पत्थर के बारे में, कुछ अनसुलझी रहस्यों के बारे में भी मैं अक्सर पोस्ट करता हूँ, जिसके बारे में लोगों को कम जानकारी होती है। आज मैं कुछ अलग पोस्ट लेके आ रहा हूँ। आज जो मैं बोल रहा हूँ वो अलग है। उसका तात्पर्य कहानी ये है कि क्या प्राचीन जो हमने किया है, क्या प्राचीन मनुष्य ने भी की थी अंतरिक्ष एवं चंद्रमा की सैर। देखिए, इसमें आपको सुन के लगेगा कि इसमें जियोलॉजिस्ट का क्या काम है। बिल्कुल सही आपको लगेगा जियोलॉजिस्ट का क्या काम है, लेकिन मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा कि पृथ्वी पर बहुत सारी ऐसी रहस्यमय चीजें हैं, रहस्यमय घटनाएं हुई हैं, चाहे बहुत सारे ऐसे इंफॉर्मेशन हमको मिलते रहते हैं जिसके बारे में विज्ञान आज भी कंफ्यूज रहता है। और उसके लिए हमारा समाज, हमारा विज्ञान ने एक अलग अध्याय बना रखा है, उसको हम लोग कहते हैं archeology या एंथ्रोपोलॉजी। उसमें ये इन, इन सारे चीजों की पढ़ाई होती है जिनके बारे में आधुनिक विज्ञान बोलने में हिचकता है, चाहे आ, उस तरह की जानकारी उनको नहीं हो पाती है, क्योंकि विज्ञान जो है वो प्रेजेंट में क्या हो रहा है उसके बारे में जानकारी देता है। लाखों साल पहले क्या हुआ वो एक हाइपोथेसिस, एक एजम्पशंस होता है जिसमें वो जानकारी देता है। तो ये जो मैंने आज मैं जो ये लेख लेके आया हूँ, कुछ फोटोग्राफ्स में दिखाऊंगा। आज जो मैं लेख लेके आया हूँ ये एक जो मैंने संकलन किया है कई लेखों का, हिंदी में रूपांतरण करके मैंने बहुत चीज़ों की जानकारी इकट्ठा करने की कोशिश की है विभिन्न किताबों से, पुस्तकों से, कि कहाँ ये जो घटना है ना कि प्राचीन मनुष्य ने भी की थी अंतरिक्ष एवं चंद्रमा की सैर। मैं डॉक्यूमेंट्स अपने साथ लेके बैठा हुआ हूँ क्योंकि मैं बीच में पढ़ता जाऊंगा। और मैंने पहले भी कहा कि मैं बहुत एक्सपर्ट वीडियो एडिटर नहीं हूं कि मैं आपको बड़ा आकर्षित तरीके से वीडियो दिखाता चलूं, अंतरिक्ष की सैर कराता चलूं। मेरा जो भी होगा, जैसे मैं बच्चों को पढ़ाता हूं, स्टूडेंट्स को पढ़ाता हूं, पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट्स को पढ़ाता हूं, मैं वैसे ही आज आपके साथ में बात करता हूं, करूंगा भी, अब पहले भी मैं बात करता रहा हूं। तो चलिए आज हम इसके बारे में जानकारी लेते हैं। बहुत साल पहले, 10 20 30 साल पहले की बात होगी, सोवियत रूस की सोवियत रूस की समाचार संस्था उसकी एक थी pravda, ने एक बयान जारी कर सनसनी फैला दी थी कि जब अमेरिका का यान अंतरिक्ष यात्रियों को लेकर पहली बार जब चंद्रमा के सतह पर उतरा तो वहां पर पहले से कोई मौजूद था। यही नहीं, उन लोगों ने एलियंस अमेरिकी अंतरिक्ष यात्रियों को वापस जाने का इशारा किया। अब सवाल यह उठता है कि क्या चंद्रमा पर या अंतरिक्ष में जाने वाले यात्रियों में आधुनिक मानव ही प्रथम थे या उनके पहले भी लोग वहां जा चुके हैं?
चाहे इस पृथ्वी से या दूसरे ग्रहों से। ये pravda ने जारी किया था जब अमेरिकी विमान यात्रियों को लेकर चंद्रमा पे उतरा था। आज विश्व के कई प्राचीन लेखों में अंतरिक्ष यात्राओं का विस्तार से वर्णन मिलता है। वैसे आधुनिक विज्ञान इनकी सत्यता पर प्रश्न चिन्ह लगाता है, जैसे मैंने भी कहा कि आधुनिक विज्ञान इसको नहीं मानता है। लेकिन जिस तरीके से इनका वर्णन किया गया है, उससे तो लगता है कि इन लेखों पर विश्वास न करने का कोई कारण नहीं है, क्योंकि जिस तरीके से बहुत सारे रॉक पेंटिंग्स में, चाहे लेखों में इन सब चीजों का वर्णन होता रहा है, और हम लोग क्या करते हैं कि आधुनिक विज्ञान के चक्कर में इन सारी चीजों को हम लोग भुला चुके हैं, चाहे उस पर ध्यान नहीं देते हैं, फिर लगता है कि ये लोगों की कल्पना की उड़ान है। लेकिन कहीं ना कहीं कुछ तो बात है, क्योंकि लाखों हजारों साल पहले मनुष्य क्या करते थे, इतने बड़े बड़े मंदिर बना दिए, इतने बड़े बड़े चट्टानों को पहाड़ के ऊपर चढ़ाए, क्या विज्ञान था उस वक्त, कुछ तो था, जिसके चलते लोग आज भी इसके बारे में विस्तृत जानकारी चाहे शोध नहीं कर पाते हैं। जिस तरह राजगीर में आपका जरासंध का जो अखाड़ा है, वहाँ जो एक माना जाता है कि जरासंध के उस किले में अकुत खजाना गड़ा हुआ है, कुछ मैन्युस्क्रिप्ट लिखा हुआ है जिसको कोई पढ़ नहीं पा रहा है। उसी तरीके का मैं रांची के पास, अब तो वो दुर्भाग्य वो खत्म हो गया, एक चट्टान मिला था जिसमें कुछ स्क्रिप्ट में लिखा हुआ था जिसको लोग आज भी नहीं पढ़ पाए। कुछ लोगों ने कहा द्रविड़ है, कुछ लोगों ने कुछ, आज वो रोड कंस्ट्रक्शन के नीचे चला गया। तो हम लोग क्या करते हैं कि इन सारी चीजों पर ध्यान नहीं देते हुए इन चीजों को हम लोग बर्बाद करते जा रहे हैं। आज से कई वर्ष पहले जब लोग मानव निर्मित सैटेलाइट तथा अंतरिक्ष यान के बारे में बात भी नहीं करते थे, उस वक्त अंग्रेज विद्वान जेम्स चार्चवार्ड ने इन यानों का जिक्र अपने लेख में किया है। विश्व के विभिन्न प्राचीन ग्रंथों में अंतरिक्ष विमान एवं यात्रा का वर्णन काफी विस्तार से किया गया है, क्योंकि हमने कहा ना कि कुछ हमने मैन्युस्क्रिप्ट जो है ट्रांसलेट किया हिंदी में कि आप लोगों के साथ मैं शेयर कर सकूं। विश्व के विभिन्न प्राचीन ग्रंथों में अंतरिक्ष विमान एवं यात्रा का वर्णन काफी विस्तार विस्तार से किया गया। तिब्बत के सुदूर उत्तर में सिंगनू की राजधानी के अवशेष का खोज सन 1775 ईस्वी में की गई थी। इन अवशेषों में एक पिरामिड, एक शाही महल तथा एक सिंहासन जिस पर चंद्रमा एवं सूर्य के चित्र थे, के अलावा एक दूधिया रंग का पत्थर भी पाया गया। 1952 में जब एक सोवियत खोजी दल वहां पहुंचा, तब बौद्ध भिक्षुकों ने एक प्राचीन दस्तावेज दिखाया जिसमें इस पत्थर को चंद्रमा से लाया गया दर्शाया गया है। तो क्या प्राचीन काल में वास्तव में मनुष्य चंद्रमा पर गया था? क्या उस वक्त के लोग अंतरिक्ष में आसानी से जा सकते थे? भारत के, देखिए जहां भी इस तरह की बात आ गई, भारत तो में कहीं ना कहीं इसका जिक्र होगा, भारत के पुराने लेखों में विस्तार से लेख मिलता है। भारत के प्राचीन सूर्य सिद्धांत में इस बात का रोचक वर्णन मिलता है कि उस वक्त के दार्शनिक तथा वैज्ञानिक चंद्रमा के नीचे एवं बादलों के ऊपर पृथ्वी के चारों ओर भ्रमण करते थे।
भारत के प्राचीन संस्कृत लेखों में ऐसे वाहनों का वर्णन कई बार आता है जो पृथ्वी के चारों ओर घूमते हैं, जैसे आज के आधुनिक सैटेलाइट। ये हवा से अपना ईंधन, देखिए ईंधन लेने की जहाँ तक बात हो रही है, ये हवा से ईंधन का इंतज़ाम कर लेते थे। ये पृथ्वी का तब तक चक्कर लगाते थे जब तक कोई गतिरोध न हो या कोई भाग जलकर पृथ्वी पर न गिर जाए। उस वक्त बड़े सैटेलाइट का वर्णन आता है, जिसका निर्माण चमकदार धातु से हुआ है तथा छोटे विमान का भी वर्णन मिलता है, जो पृथ्वी के तथा उसके बीच के, जो पृथ्वी तथा उसके बीच के उड़ान भरते थे। सुमेर सभ्यता का चित्रलिपि में भी एक खास तरह की वस्तु का वर्णन करता है जो एक रॉकेट की तरह लगता है। ये कुछ रॉक पेंटिंग्स में है जिसका फोटोग्राफ्स मैं आपको दिखाऊँगा कि किस तरीके से उस वक्त के लोग इसकी कल्पना करते थे। चाहे ज़रूर उन्होंने देखा होगा तभी उन्होंने उसको चट्टानों पे उस चीज को उन्होंने बनाया होगा, जो आज भी बचा हुआ है सौभाग्य से। दक्षिण अमेरिका के पेरू में चीनी मिट्टी का बना हुआ एक खास तरह का यान मिला है जो एक अंतरिक्ष कैप्सूल की तरह दिखता है। इटली में 1961 में रोम के पालाटाइन हिल के नीचे एक चित्र की खोज हुई थी जो एक रॉकेट को दर्शाता है। इस चित्र में इस रॉकेट को लॉन्चिंग पैड पर खड़ा दिखाया गया है। तो कहाँ से ये कल्पना आ रही थी भाई? आधुनिक विज्ञान और एस्ट्रोनॉट्स, एस्ट्रोनॉमी, एस्ट्रोफिजिक्स और जो हमारे universe की पढ़ाई होती है, ये तो हाल का समय है ना। उतने साल पहले कहाँ से इसका जिक्र है? इसका मतलब कहीं ना कहीं धरती पर उस तरह की चीजों का वजूद था जो जिसको हम लोग ध्यान नहीं दिए, चाहे उसको विस्तृत पढ़ाई नहीं, क्योंकि आधुनिक विज्ञान उन सब चीजों को छोड़ दिया, नए नए तरीके से नई चीजों को लेके आने लगा। आपको एक चीज मैं बता देता हूं, अक्सर मैं सोचता हूं, चाहे बताता भी हूं, विज्ञान धोखा दे सकता है, प्रकृति नहीं। कई बार ऐसा हुआ है कि विज्ञान अचूक हो गया, रॉकेट लॉन्च किए गिर गया, सैटेलाइट लॉन्च किए वो डिस्टर्ब होकर गिर गया, चंद्रमा पर लॉन्च हुआ उड़ने से पहले ही खत्म हो गया। तो विज्ञान धोखा दे सकता है, लेकिन जो प्राकृतिक चीज होती, जो पहले जमाने के लोग थे, जो प्रकृति में जो चीजें होती, वो धोखा आपको नहीं देती है। ये एक छोटा सा है, ये ऑफ द रिकॉर्ड ये हमने आपको बताया कि विज्ञान की एक अपनी दायरा जो है, एक सीमित दायरा है, उसमें वो हर चीज वो एक्यूरेसी के साथ करे, कोशिश करता है, विज्ञान करता है, लेकिन एक बहुत जरूरी चीज है ये। उसी तरह जापान में कुछ ऐसे चित्रों की खोज हुई जिसमें लोगों को अंतरिक्ष के वस्त्र पहने हुए दिखाए गए हैं तथा उन्होंने ऐसे हेलमेट भी दिखाया गया है जो उनके पूरे सिर को ढक लेता है, जैसे आज के अंतरिक्ष हेलमेट।
हेलमेट के ऊपर सुनने वाले यंत्र के साथ एंटीना भी दर्शाया गया। ये बड़ा आश्चर्य का विषय है। जो आज के वे हमारे जो अंतरिक्ष यात्री पहनते हैं वो उस वक्त इमेजिनेशन में वो था। इसका मतलब कहीं ना कहीं इन सारी चीजों का अस्तित्व था। ग्वाटेमाला देश के प्राचीन लेख में एक ऐसे सुनहरे रथ का वर्णन मिलता है जो तारों तक पहुंच सकता है। कहीं ना कहीं तो जिक्र आ रहा, कहीं ना कहीं उस वक्त के मनुष्य में ये बात तो थी दिमाग में कि क्या हो सकता है, इमेजिनेशन तो था, या सही में कुछ ऐसी घटनाएं हुई हो जिसकी जानकारी अभी भी हमें नहीं है और न हम लेने की कोशिश कर रहे हैं विस्तार से जाने, क्योंकि वो तो समय अब बीत चुका है। अब ऐसी कोई मशीन तो है नहीं कि जिसमें हम बैठ के हम हजारों साल पहले चले जाए, टाइम ट्रैवल करें। हो सकता आने वाले समय में कुछ वर्षों में हम टाइम ट्रैवल कर सकते हैं। जैसे आज के, जैसे हम लोग मानते हैं कि आजकल के जो बहुत बड़े बड़े साधु संत थे, सौ साल दो सौ साल पहले वो टाइम ट्रैवल करते थे और लोगों को बारे बताते थे भविष्य और पास्ट के बारे में, पूर्व जन्म के बारे में, बहुत चीज हुई है। लेकिन हमने कहा ना कि आधुनिक विज्ञान इस चीज को नहीं मानता है। और मैं जियोलॉजिस्ट हूँ, विज्ञान का विद्यार्थी रहा हूँ, विज्ञान पढ़ाता हूँ, तो मैं भी कभी-कभी इस चीज़ों को नहीं मानता था। लेकिन कभी-कभी क्या होता है ना कि हमको ये चीज़ों की जानने की उत्सुकता होती है कि सही में क्या हुआ होगा। तो मैं ये इस नाते इस चीज़ को मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। न्यूजीलैंड देश के माओरी लेख में ऐसे उड़ने वाले मशीन का वर्णन है जो चांद तक पहुंच सकती है। तो कई देशों में इस तरह का जिक्र हमें मिल रहा है। चीन के हुआंगजू ने तीसरी सदी ईसा पूर्व में अपनी पुस्तक अनंत की अनंत की ओर यात्रा में अपने अंतरिक्ष यात्रा का वर्णन किया है। उस पुस्तक के अनुसार उन्होंने पृथ्वी से बत्तीस हजार पांच सौ मील ऊपर अंतरिक्ष की यात्रा की थी। ये जो हुआंग जू जो किताब ये लिखे थे, अनंत की ओर यात्रा। ग्रीस के लुसियाना क्षेत्र में चंद्रमा को पृथ्वी की तरह बताया गया है तथा इस बात का भी वर्णन है कि चंद्रमा पर पहुंचने में आठ दिन लगते हैं। चीन के यूनान प्रांत के झील कुनमिंग में ऐसे पिरामिड की खोज हुई जो भूकंप के बाद ऊपर आ गया। उस पिरामिड पर ऐसी रॉकेटनुमा आकृति मिली जो सिलेंडर के आकार की तरह दिखता है एवं आकाश की तरफ उड़ने जा रहा है। बहुत सारी चीजें आई हैं इसमें और कल्पना की गई है, अब बनाया गया है, कहीं ना कहीं कुछ रहा होगा। महाभारत में ऐसे रथ का वर्णन मिलता है जो दो तल्ले का है तथा इसमें कई खिड़कियां हैं। यह रथ आग का शोला छोड़ते हुए आसमान की तरफ उड़ता है तथा दूर जाने पर धूमकेतु की तरह दिखता है। विष्णु जी का गरुड़ पर सवार होकर ब्रह्मांडीय यात्रा करना भी सांकेतिक रूप से इस ओर इशारा करता है। ऊपर वर्णित जो हमने लिखा है, जो अपने अपने जो हमने ऊपर जो लेख हमने अपने आपको बताया है, ऐसे और भी कई उदाहरण मिलते हैं जहां पर विस्तार पूर्वक रॉकेट तथा अंतरिक्ष की जानकारी मिलती है।
यहाँ तक कि बेबीलोनिया के कुछ अभिलेखों में पृथ्वी की भूवैज्ञानिक संरचनाओं का विस्तार से जानकारी मिलती है। भूवैज्ञानिक, जियोलॉजिकल, जो आज के रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट के द्वारा इस तरह का काम किया जा रहा है। तो हम नया क्या कर रहे हैं? हमारे तो पूर्वज पहले ही कर चुके हैं, हजारों साल पहले कर चुके हैं, हम वही काम फिर कर रहे हैं जो पहले के हमारे कर चुके हैं। हाँ, यह थोड़ा सा डेवलप्ड हो गया क्योंकि हम लोग उसको डेवलप्ड मान रहे हैं। हो सकता है आने वाली जो भविष्य में पीढ़ी होगी हजार साल के बाद हमारे इसी चीज को फिर कहेगी कि अरे ये तो कल्पना था, इमेजिनेशन था, उस वक्त का विज्ञान उस वक्त के चीजों को लेकर चलेगा। ये समय परिवर्तन के अनुसार ये सब बदलते रहता है। हजार साल के बाद हमारी आज इसी विज्ञान को हमारे जो आने वाले जो पीढ़ी होगी उसको मानेंगे कि ये तो हाइपोथेसिस था, ऐसी कुछ घटना हुई नहीं थी हजारों साल के बाद। तो कहीं ना कहीं ये चक्र हमारा चलते रहता है। दूसरा क्या है कि आज विज्ञान तथा तथ्यों को माने या न माने, किंतु इतना जरूर है कि प्राचीन सभ्यता के लोग अंतरिक्ष एवं चंद्र के बारे में, चंद्रमा के बारे में विशेष जानकारी रखते थे एवं अंतरिक्ष यात्रा का भी अनुभव था एवं खगोलीय जानकारी भी समृद्ध थी। देखिए, आज अब मैं आपको कुछ फोटोग्राफ्स दिखाऊंगा जो रॉक पेंटिंग्स वगैरह में जिसका कि संकलन हमने किया, मेरा नहीं है फोटोग्राफ्स, वो हमने कई जगहों से संकलन किया है और वो मैं एक तरह सजा के आपको मैं दिखाऊंगा अभी, और उसके बाद फिर मैं आपके साथ मिलता हूं और कुछ ये जानकारी की हम इस पर कितना विश्वास करें। आइए कुछ फोटोग्राफ्स हम देखते हैं।
ये आपको दिख रहा होगा, ये ऑस्ट्रेलिया के कॉन्टिनेंट का है, ये चट्टान पे बना हुआ। और ये भी आप देखिए, ये भी ऑस्ट्रेलिया का ही है, रॉक्स पेंटिंग ये लोग बनाए हुए थे। कि कल्पना देखिए इनकी आप, एस्ट्रोनॉट ड्रेस आपको लग रहा होगा। ये देखिए एक टोपी लगा रखा है जिसमें एक एंटीना की तरह दिख रहा है। ये सारे रॉक पेंटिंग्स अलग अलग, ये मैंने अलग अलग वेबसाइट से लिए हैं। यहाँ भी आप एक देखिए कि यात्री दिख रहा है जिसके माथे पर एक तरह का एंटीना की तरह है, चाहे कुछ उसी तरह की आकृति दिख रही है। आप देखिए यहाँ पर दोनों दो अंतरिक्ष यात्री को दिखाया गया है। क्या ये अंतरिक्ष यात्री धरती पर आते थे कि हम लोग जाते थे, ये आज भी शोध का विषय है। आप देखिए पूरी तरह से एस्ट्रोनॉट का ही ड्रेस लग रहा है और ये कहना बड़ा मुश्किल है कि ये कौन थे। कुछ लोग कहना ये गॉड थे और कुछ का कहना है कि हमारे पुराने एस्ट्रोनॉट थे।
आपने देख लिया मेरा आ, मेरा जो हमने जो हमने आपको आपके साथ डिस्कशन किया वो भी सुना, कुछ फोटोग्राफ्स भी आपने देख लिया। लेकिन जिस तरीके से विभिन्न प्रकार के यानों एवं रॉकेटों का जिक्र मिलता है उससे तो साफ लगता है कि उस वक्त अंतरिक्ष विज्ञान काफी उन्नत था तथा लोग चंद्रमा एवं अंतरिक्ष की यात्रा सुगमता से करते थे। शायद ऐसा ही हो कि जब सभ्यता की उन्नति चरम पर पहुंची हो, देखिए चरम पर पहुंची हो, और फिर किसी ने किसी कारणवश उसका विनाश हुआ होगा। किसी ना किसी कारणवश विनाश हो गया और सारी उपलब्धियाँ साक्ष्य के अभाव में किंवदंती हो गई। क्योंकि क्या होता है कि हमने पहले भी कहा था कि बहुत चीज परिवर्तन है, जब आप पीक पर पहुँचते हैं तो सभ्यता, बहुत सारी सभ्यताएँ गायब हो गई। मेसोपोटामिया, सुमेर, बेबीलोनियन सभ्यता, बहुत सारी सभ्यताओं का विनाश हुआ है, बहुत चीज खत्म हो गए। बहुत सारे जियोलॉजिकल एविडेंस, जियोलॉजिकल परिवर्तन हुआ धरती में, भूकंप आए, वॉल्केनोज इरप्शंस हुए, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट्स होते रहे, चट्टानों में तनाव पड़ते रहे, तो बहुत सारी चीजें जो है खत्म हो गई, नहीं दिखता, अब साक्ष्य नहीं है। वो साक्ष्य मिलता है हजार साल, पाँच सौ साल पहले का मिलता है तो मिलता है, जो मनुष्य के द्वारा निर्मित है, बाकी सब तो खत्म होते चले गए। जो जियोलॉजिकल एविडेंसेस थे, प्लांट फॉसिल्स वगैरह, वो भी वही सिर्फ बचे हुए हैं, बाकी बहुत सारे साक्ष्य तो हमारे मिट गए। तो साक्ष्य मिटने का ये मतलब नहीं कि उनका अस्तित्व नहीं था, कहीं तो था अस्तित्व, जिसको हमें खोजना है फिर से। और मैं तो कहूँगा कि आप लोग अपने अपने शहरों में, अपने अपने जगहों पर भी कुछ इस तरह के साक्ष्य मिलते हो तो जरूर संकलित करें। जैसे हाल में मैंने रांची के पास एक जगह है नगड़ी में, वहां हमने चट्टानों पे देखा था पैरों के पदचिन्ह दो जोड़े, जिसका हमने यूट्यूब पे पहले भी जिक्र काफी किया है, आपने उसमें दिखाया है हमने। और उड़ने वाले एक यान का वहां पर चित्र बना हुआ है। और वहां के लोगों का मानना है कि ये राम लक्ष्मण थे जो यहाँ आए थे सीता की खोज में। और एक विमान का ही बना हुआ है। वो विमान क्या है, वो विमान क्या चीज था, वहां के लोगों ने बनाया। अब तो अपर्दित हो रहा है, गांव वाले उसको बचा के रखे हुए हैं किसी तरीके से, लेकिन कोई कोई ये इसका ये नहीं है कि आने वाले समय में ये बचा ही रहेगा। तो बहुत सारी चीज तो हम खत्म करते जा रहे हैं। झारखंड में, उड़ीसा में, मध्य प्रदेश फेमस भीमबेटका जो है, कई रॉक पेंटिंग्स है। भीमबेटका तो बच गया, ऐसे ऐसे कई रॉक पेंटिंग्स हैं जिसमें पुराने चीजों की जिक्र है। हमने रांची के शहर के बीचों बीच पहाड़ में हमने देखा है मैथमेटिकल कैलकुलेशन चट्टानों में। क्या है वो सब चीज? ग्राफ बना हुआ, स्क्वायर बना हुआ, स्क्वायर में गणित की तरह कुछ बनाया हुआ, आड़ी तिरछी रेखाएं बनी हुई, क्या है वो सब चीज? एक विशेष शोध की आवश्यकता है। तो मुझे लगता है कि ये लेख आपको, ये जो मैंने आपको लेख जो अपना पढ़ के सुनाया, जो हमने लिखा था, आपको अच्छा लगा होगा। और अगर ऐसे आपको और भी देखना है तो एक रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर इच्छा हो तो। Thank you.